नमस्ते मित्रो माइक्रो प्रोसेसर एंड कंट्रोलर एप्लिकेशन्स ना यूनिट वन ना नौमा लेक्चर मा आपनो स्वागत छे आजनू टाइटल छे टेको जन्रेटर फिर इक्विजिट्स फर दिस सेशन नौलेज ओफ टेको मेटर मित्रो तमें सैमिस्टर 4 मा रोटेटिंग मशिन ना प्रयक्टिकल्स करती वख़त है टेको मेटर यूज करेल हशे में भी उलेक्टरो मेकेनिकल हई शक है अधर्वाइस बिजिटल हई शक है ए टेको मेटर मा रोटेटिंग बीवाइस नी स्पीड मेजर करीने तमने RPM मा बतावे छे अने basically अंदा मिनी जे digital circuit छे ए digital circuit rotating device ना rotation प्रमाणे voltage generate करे छे अने ए voltage नू digital numbers मा conversion करीने तमने RPM बतावे छे टेको generator एनूज further developments है यह अपने समझ यह after completion of this session student will be able to identify quality of good टेको generator classify and discuss type of टेको generator topics to be covered requirement of good टेको generator सारा टेको generator मा कई requirement एक या गुर्धर मो होवा जरूरी छे सारा टेको generator नी लाक्षन इकताव पन करी शका है types of टेको generator टेको generator ना प्रकार BC टेको generator ना construction, working, advantage अने disadvantage अने लास्ट मा आपने अपने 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 अप्लिकेशन से टेको जेरेटर नी जो ही लाईशो वाट इस टेको जनेरेटर इटने के ज्यारे σपीड माधवा मांटे टहको जंड़ेटर नो यूज़ थाए तो ए स्पीड मेजर करे छे अन्ね जी स्पीड छे एना प्रमाणे اक वल्टेज जंड़ेट करे छे ये वल्टेज आपने आगण फर्धर पॉसेस मां लाई शक्किये requirement of good टेको जनरेटर सारा टेको जनरेटर नी लाख्षान इकता हो अत्वा जरूर यातो linearity आपने जानिये छिए ये प्रमाणे जेटली speed हो ये प्रमाणे output voltage टेको जनरेटर जनरेट करे इटले के speed वर्सीज आउटपुट नू रिलेशन linear हो जरूरी छे इटले के speed प्रमाणे output voltage मा linearी चेंज आवो जोईए linear relationship हो जरूरी बने छे sensitivity, ability to react for minimum change speed मा जे minimum change था ए प्रमाणे voltage मा change reflect हो जोईए एटलू sensitive device हो जोईए output voltage शुड बी same in either direction टेको जनरेटर ना reverse नी जे forward ने reverse बे rotation मा थी गमेदे rotation हो जोई पड़ वल्टेज के वो हो हो जोईए जनरेटर दो equal हो हो जोईए output voltage शुड बी free from ripple, harmonic and noise जे आपड़े output voltage मेजर करिये छे एकोई पड़ प्रकार ना ripple अत्वा harmonic के noise impurities वगल नू होवो जरूरी बने चे construction of DC टेको जनरेटर अहीं पहला आपने DC टेको जनरेटर जोईशों अने त्यार बाद AC टेको जनरेटर जोईशों similar construction is DC servo motor जे विरीते DC servo motor आपने श्टडी करी छे पाछण ना लेक्चर्स माँ आमाँ पण field system अने armature system छे field system माँ अने armature system माँ जे प्रमाणे DC servo motor माँ भाग छे ए प्रमाण छे फरक थोडुक माइन और फरक छे अहीं योक छे आजे बादनू supporting system छे ए योक छे औने permanent magnet छे त्या पर्मेनेंट मैगनेट आपने यूज नता करया आपने winding यूज करिया थी आर्मेचर माँ जोईए लेमिनेटेट कोर छे आर्मेचर नी जे माँ winding लगावा माँ आवे छे winding arrange करवा माँ आवे छे औने brush अने commutator system छे आप brush अने commutator system छे ए शाफ्ट पर सेट करवा माँ आवे छे औने commutator segment ती बच्चे insulation होई छे, commutator segment आपने ख्याल होई तो section मां होई छे continuous commutator क्यारे होतो नथी working of DC techo generator whenever flux cut the magnetic field due to movement EMF is induced मित्रों हाई आपणे आडिवाइस छे ए रोटेटिंग डिवाइस नी साथे यूज करिये छे इटले के ज्यारे आपने stator मां जूएं के permanent magnet छे औने rotor छे ज्यारे एने एनी शाफ्ट ने रोटर नी शाफ्ट ने आपने rotating डिवाइस साथे connect करिये तो ए move थाए ए rotation थाए औने flux मां change जावे औने EMF induced थशे जे मशीन माटे तमें observation राखी रहाज़ो तमें observation करी रहाज़ो जे मशीन नूँ एनी जोडे टेको जनेरेटर नी टीप मुक्षो connect कर्शो अने एनू rotor stat थशे फरवानू अने rpm प्रमाणे voltage generate कर्शे whenever armature rotates ज्यारे पन armature फरे छे EMF induced थाए औने flux ना change ना करणे IMF induced थाए छे औने IMF brush पर लेवा मावे छे जे तमने finally output voltage आपे छे advantage and disadvantage of teko generator no residual voltage at zero speed जारे टेको जनेरेटर static होई steady होई zero speed पर होई तो कोई पर कारे residual voltage generate ठतो नथी जे inherent energy छे एकोई generate 30 नथी voltage generate 30 नथी 0 speed पर खुबस जरूरी छे 0 speed पर voltage 0 पचे आरे पीम प्रमाणे voltage नी range चेंज थाए तोज linearity आगे good sensitivity produce high voltage डिसी टेको जनेरेटर नी sensitivity सारी छेट लेके speed माँ minor change थाथा voltage माँ पर minor change थाए ओछू speed to change पर detect थाई शके जे voltage माँ reflect करी शकाए no harmonics in output आउटपुट माँ कोई पर harmonics जोवा मरता नथी आथा या ना advantage और disadvantage जोई है commutation difficulties ज्याँ पढ़ मित्रो brush अने commutator आवे तिया समझी जमानों के there will be commutation difficulties अने brush ना लिजे wear and tear थवानू friction थवानू गसारो थवानू एटले maintenance थाए sparking at brush due to poor commutation, repulse are observed in output अने maintenance due to commutator and brush brush अने commutator ना लिदे कोई पर मशीन हो एमा maintenance थाए हवे AC टेको generator जोई है मित्रो same AC servo motor जेवू छे तमें structure जो construction जो तो याद आउशे आ रोटर छे आ रोटर स्क्वीरल के इज रोटर छे में भी induction cup type होई शके एक winding छे जे supply voltage आपवा मा आवे जैने excitation winding कहे छे औने busy winding मा output लेवा मा आवे छे जैने output winding कहे छे बे main part छे stator औने rotor stator laminated core होई छे stator मा औने बे winding छे बनने एक बीजानी 90 degree है प्लेस करे ली होई छे एक छे excitation winding औने बीजी छे output winding excitation winding औने output winding stator मा एक बीजाती 9 degree है मुकेल छे तो आथा इस stator नी वाद अवे रोटर नी वाद करिये के squirrel cage rotor with aluminum bar बन्य साइथ short circuited करे ला होई छे जेथी cage geo construction थाए छे cage geo structure देखाए छे diacast rotor पंड यूज थरशके cup प्रकानों diameter ओछू राखवा मा आवे जेथी inertia ओचू होई अने aluminum बार ना लिधे वज़न घटे छे जे थी measurement सारा आवे start stop जड़कती थाई शके working of techos generator again similar के ज्यारे excitation winding ने ऐसी supply अपवा मा आवे alternating flux induced थशे rotor ज्यारे steady होई क्यारे flux माँ कोई change आउत्यों थी एटले output winding माँ पड़ कोई flux link ना थाए change ना थाए एटले output induced ना थाए परन्तु ज्यारे आपड़े machine साथे जे पर machine observation माँ चे एनी साथे टेको generator connect करिये त्यारे rotor फरे छे अने two-field revoling theory प्रमाने output winding मा voltage induced थशे अने आप direction of rotation reverse थाए त्यारे output 180 degree displaced होई ज्यारे in phase होई input साथे त्यारे positive direction के वाए out of phase होई त्यारे negative direction के वाए परन्तु output voltage एक सरखा होई छे advantage and disadvantage of AC takeo generator no ripple in output अहीं output मा ripple जोवा मढता ना थी जे DC takeo generator मा आपने जोईव के अबजर्व थाए छे maintenance ओछू छे अहीं brush ना थी commutator ना थी एटले maintenance ओछू छे less power required input power उचू जोई ये छे friction घटे छे एटले disadvantage sensitivity compare मा उची छे DC takeo generator नी compare मा sensitivity उची छे एटले के moment वधारे rotor नी moment थोड़ी वधारे थाए तो output voltage generate थाए छे उच्छी moment output मा चेंज लावती न थी application of takeo generator takeo generator ना उप्योग speed measurement मा थाए sensing मा थाए electromagnetic इंटीग्रेटर मा थाए analog computer जोके हाल analog computer यूज थाता ना थी एटला औने अने automatic control system मा टेको generator नो यूज थाए छे तो मित्र आजे आपने शों शिख्या सारा takeo generator नी requirement शिख्या औने DC अने एसी takeo generator मा कई-कई वस्तों शिख्या आपने construction, working, advantage, disadvantage औने बनने नी एप्लिकेश्टियों thank you and keep learning